नमस्कार सात्यों आज हम बात करेंगे वह फ्लाइटों के बारे में जी हैं बाई पर्टिकुलर एक कंट्री की बारे में बात नहीं करेंगे हम सभी कंट्रियों के बारे में बात करेंगे उन कंट्रियों के बारे में जो कंट्रियां इंडिया के लिए फ्लाइटें स्टार्ट नहीं कर पा रही है जी है इसका क्या reason हो सकता है अलांकि reason आपने बहुत सारे देखे होंगे कि ये कारण है इस वज़े से flight उपन नहीं हो रही है लेकिन देखे हम वह ना बगल में छोरा हमारे राजस्ताने में एक वावत है बगल में छोरा और गाव में धिंडो रहा है यानि समझ रहे हो बात को कमी अपने में है हम दूसरों के अंदर कमी निकालने की कोशिस कर रहे है कि वो देश flight नहीं कर रहा है ये ठीक है अच्छी बात है लेकिन कुछ हद तक हमारे अंदर भी कुछ कमी है इसी वज़े से हर कोई इंसान देखिये होता क्या है आपने देखा बात करेंगे कि फ्लाइटें स्टार्ट क्यों नहीं हो पा रही है कब तक स्टार्ट हो सकती है या अब तक स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है आगे क्या इस्तिती होने वाली है इस मेने में अगस्त मेने में जिया क्या ये बैंकर रूब लेगी फ्लाइटें बंद होने वाली समावनाई बढ़ेगी या पिर कम होगी या फ्लाइट स्टार्ट हो सकती है इंडिया में थर्ड वेव यानि तीसरी लहर की क्या इस्तिती है इससे हम डिटेल से बात करेंगे अगर आप ये वीडियो पूरा जानकरी देख लोगे तो आपको ये बात मायने में गुज जाएगी कि रियल में ये ही रिजन है इस वज़े से फ्लाइट स्टार्ट नहीं हो रही है वीट फूरुफ मां आपको ये बातें शेयर करूँगा जी हाँ वीडियो पूरा देखिए अचाला के तो लाइक सेयर करेंगे चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन कर लिजी फेस्बूक पेच वाले फेच को फोलो करके रखें क्या इंडिया ने लोगों के लिए फ्लाइटे स्टार्ट कर रखी हैं देखिए अभी एक नई अप्टेट आईए कि इंडिया ने अपनी फ्लाइटे एक्स्टेंड करके 31 अगस तक बढ़ा दी गई है जो पिछले मारत से बढ़ते बढ़ते ये अगला मार्च आने की संभावना हो रही है यानि एक डेड़ साल सो एकदम हो गया आपको समझ को पता ही है 18-19 मैने तो हो गए फ्लाइटे बंद हुए हर मैने इंडिया एक मैने के लिए फ्लाइट बढ़ा दी थी सबसे बड़ा रिजन यह है और इसके पिछे और भी लोजिक के बात करेंगे इंडियन सरकार ने अभी इंटरनेशल फ्लाइटे एक्स्टेंड करके 31 अगस्त कर दिये हाँ जी 31 अक्टूबर तक फ्लाइटे सट्स्मेंट की जाती इस तरह से पिसले 18 मैने से प्रोसेस चल रहा है हर मैने इंडिया सरकार विदेशों के लिए इंटरनेशल फ्लाइटे एक मैने अक्स्टेंड कर देती है जबकी इंडिया की स्थिती करोना की क्या है आपको इस बात को भी जान लेना चाहिए वर्ल्ड में देखिए वर्ल्ड में जितने भी अभी देश चल रहे हैं करोना के माहौल में उसमें सबसे जिसमें 20 देश हैं उसमें 52 परतिशत केस इनी 20 देशों में हैं बाकी करोना 200 द कर रहा है उसके बावजूद की स्थिति है बात की बात करें तो इंडिया का नंबर आता बहुत इंडिया में लगब 42-45 जार के करीब अभी तक के सल रहे हैं इंडोनेशिया पाकिस्तान जी हां पाकिस्तान में भी आंकडे बढ़ चुके हैं अब बता दूं आंकडों की स्थि करने के चकर में आस्टेलिया ने सड़क पे अपनी सेना भी उतार दिये कि पर एकदम सक्ताई से पेस आया जाए और लोगों के पास आस्टेलिया के भी जा रहे हैं गल्प में बता दूं अब ये जो कंट्रीज हैं अब आप समझेए कि इन देसों में सबसे ज़्यादा पांस कंट्री उन्हें भी फ्लाइटे बेन करके रखे जी हां इसमें एक आपको गणित समझना पड़ेगा कि ये क्या रिजन है कि इतना बड़ा देश है इंडिया का उसमें 42-43 केस कोई बड़ी बात नहीं आना मामूली शी बात है आ सकते हैं क्यूंकि पब्लिक देखिए एक 1.35 में रोड के उपर पब्लिक है तो कोई बड़ी बात नहीं है देखिए इन जो गल्प देश हैं 6 देश मैंने बताएं दुबई कतर मसकत बैरीन कोई 6 देशों में मान लीजिए 1 क्रोड पब्लिक रहती है 6 देशों का अगर एवरेज माने 1 क्रोड पब्लिक रहती है गैरंटी के साथ मेरे से लिखवा के लिए लिजिए कि एक रोड में से लगबग 80 परशेंट पब्लिक कोन है 80 यानि 80 परतिस्थ कोन है 20 परतिस्थ कोन है मैं बता देता हूं केरल आपको पता है केरल तमिलाडू आंदरा परदेश कनाटक जी हां यह जो इधर के एरिया है आ लोड़ी साब अगेरे में तमिलाडू में यह बता दूं लगबग 20 से 30 परसेंट पूरा इंडिया कवर कर लेता है इन देशों 30 परसेंट लोग यह लोग रहते हैं इन गल्प देशों में जी हां और बता दूं आपको पता है इस्तिति क्या सल दिए अपी करोना इंडिया म पूरे राजियों को अलग कर दो बाई करल को अलग कर लो इतने लोग के मिलेंगे आपको विदेशों में दुबई कतर मस्कत बेरें सब वही बठे है ना और उसी स्टेड में सबसे ज्यादा के सारें करोना के तो बाई देखिए जो विए की सरकार है और भी अलग लग होती हैं तो लोग तो आएंगे यह तो नहीं कि प्रटिकुलर केरल तमिलाडूर को और करनाटका को और इनको रोग दो और बाकी स्टेड की फ्लाइटे स्टार्ट कर तो ऐसा तो नहीं होगा लाइटे तो सब साथ में स्टार्ट उड़ी है जबकि 40,000 केस एक इंडिया पू हो क्या संभव है जैसे फ्लाइटे स्टार्ट होंगी तो फिर यह लोग तो जाएंगे इन देसों में इन देसों में जाएंगे तो रहाए यह तो नहीं पहीं यह तपी नहीं तो पांच वी चोती लहर आ रही है जी हाँ आप सर्च करके देखना कई देशों में तीसरी लहर आके चली के चोती लहर आ रही है कई देशों में पांच भी लहर आ रही है आप इस बात को पता लेना और इंडिया का जो ये अगस्त का मेना आपकी प्रिक्षिया की गड़ी है वही ये अगस्त के मेने में आप ल तीसरी लहर आती है तो एक से 50 लाग लोग पर दे इसमें संकरमित होंगे और यह डेल्टा वरियंट है जी हां एक आदमी सिथे-सिथे तुरंथ परवाव से आँटं को इसमें जखडमें ले लेता है आँठ लोगों को एक आदमी तुरंथ परवाव से अपने जैसा ही उनको बना लेगा यानि संकरमित कर सकता है और यह डेल्टा वरियंट है इतना फास्टली बढ़ता है कि आप सोच नहीं सकते हैं पूरे परिवार को तुरंत प्रभाव से कहच कर लेता है यह डेल्टा वरियंट फैलने में संकरमित होने में इसकी जो स्पीड ह वो ज्यादा है जो पिछले दो बार जो करोना आपको पता है करोना पिलस डेल्टा डेल्टा वन डेल्टा टू ऐसे साइंटिस्ट ने इनको नाम दे रखें जी हां दूसरी बात कर लेते हैं वही सबसे जो इनकी वज़ें का ना यानि अगर मुझे कोई Corona affected आदमी मेरे पास आता है तो 70% मेरा बचा होगा 30% में फिर भी उसके चांसेज हो जाते हैं यह इस्तिती है यानि एंटीबोटी डाउन होती जारी है लोगों की तो यह सब सर्वी है ना भाई पूरी लोगों के पास हैं जो विदेश में बैठे हैं सबके पास यह डेटा आते हैं अलंगे केरला के बात करें तो फैस्ट वेव में आपको पता है केरला ने अच्छी तरीके से करोना पर कंट्रोल कर लिया था वर्ड लोगों इंडिया में भी नंबर वन था केरला का कि केरला में कंट्रोल हो चुका है फ्लाइटे दूबारा स स्टार्ट हुई आप सब को पता है दुबारा से फ्लाइट स्टार्ट हुई इंडिया में उसमें पूरा सिस्टम कर दिया उसमें केरला भी संबल नहीं पाया जियां वहाँ पर भी सबसे ज्यादा एंटिबोडी फैल हो गई वहां पर एंग्जेक्शन विक्षिनेशन होने के बावजूद भी मामले बड़े हैं केरल में और यूके अमेरिका की बात यूके इंगलेंड की में बात कर रहा हूं जी हां अब बात कर लें कि पिसले सो दिनों में यानि सवा तीन मेने के दोरान आठ इस्टेड़ों के अगर बात करें तो कितने करोना हैं जो डोज हैं वो लगे और ये इस तरह से अगर डोज लगते रहे तो कब तक ये डोज कंप्लीट हो पाएंगे एक अगर सर्वे देखे तो बिहार में जी हां एक करोड़ बैयासी लाख लोगों के ठीके लगे हैं जो कुल आबादी का बतातू तो साथे 15% ही लोगों को ठीके लगे हैं यानि 100 में से 15% आप मान सकते 15 लोगों को ठीके लगे हैं जी हां एंटीबोडी की बात करें तो 75 एंटीबोडी यानि 75% ही एंटीबोडी वो काम कर रहे हैं करोना के कारगार जी यूपी में बात करें तो बता दूं लगबग पूर पूरी जनता है तीन क्रोड 64 लाख लोगों को अभी ठीके लगें लगबग 16% सवा 16% लोगों को ही खुल आवादी के ठीके लगें एंटीबोडी 71 परसीज़त आ रही है जियां महारास्टर की बात करें तो 3.15 क्रोड जी हां ठीके लगे हैं पूरी जो जनसंक्या वहां का 25 य जनसंक्या उसमें से 2.22 क्रोड 12 लाख लोगों को अभी ठीके लगें जी हां पूरी जनसंक्या का पता तूं 27 परतिसत अभी ठीके लगें चिंतर परतिसत एंटीबोडी यानि एंटीबोडी ठीक है राजस्तान में अच्छा इसका रिजल्ट है अठाट